नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे चैनल Mamta boutique में। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में सीखेंगे हम डेढ़ मीटर कपड़े से long kurti की cutting करना, अस्तर वाली कुर्ती की cutting करना बता रही हूँ। तो फैब्रिक आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसी फैब्रिक से मैं आपको कुर्ती की cutting बताऊंगी। और अस्तर के लिए मैंने यहाँ पर लिया है डेढ़ मीटर सेंटून फैब्रिक। अब देखिए, इसकी cutting करने के लिए इसको हमें मेजरमेंट नाप लेनी होगी और उससे पहले मैं आपको कपड़े की लेंथ को नाप के बताती हूँ कि टोटल कपड़ा कितना है हमारा। यहाँ पर देखिए, लेंथ जो होगी हमारी बयालीस इंची होगी तैयार, और सीना होगा हमारा चौंतीस इंची, कमर तीस इंची रहेगी, हिप साइज़ हमारा चौंतीस रहेगा, आस्तीन की लंबाई चौदह इंची रखेंगे, मोहरी हम रखेंगे साढ़े चार इंची की। और देखिए, दामन जो तैयार होगा वो हमारा अट्ठारह इंची का होगा। सामने का गला बनाएंगे हम छः इंची का, पीछे का गला तीन इंची का बनाएंगे बोट नेक पे। तो इसी मेजरमेंट से मैं आपको पूरी कुर्ती की cutting करना बताऊंगी फ्रेंड्स। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल के नोटिफिकेशन ऑल को क्लिक करना मत भूलिएगा, जिससे कि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सबसे पहले मैं आपको लंबाई है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो देखिए, डबल में मैंने अस्तर इस तरह से रख लिया है और यहाँ पर इस तरह से हम इसको नाप लेंगे। देखिए, डबल में हमने इसको नापा है तो हमारा इस तरह से आ रहा है। ये देखिए, डबल लेयर में फैब्रिक है हमारा। तो ये देखिए साढ़े तीस इंची आ रहा है। अब इसी को हम इस तरह से फोल्ड करेंगे तो आप देख सकते हैं लगभग हमारा ये डेढ़ मीटर फैब्रिक है। इसी से हम इसकी cutting करने वाले हैं। ये देखिए इस तरह से। अब आपको मेन फैब्रिक जो है वो भी मैं आपको यहाँ पर नाप करके दिखा देती हूँ। इसको एक साइड रखते हैं अभी हम। और ये फैब्रिक हमारा स्ट्रेचेबल वाला है और इसकी जो lining दे रखी है ये हमारी अर्ज में दे रखी है फ्रेंड्स। तो हमें lining का ध्यान रखते हुए इसकी cutting करनी है। ये देखिए, फैब्रिक को मैंने इस तरह से रख लिया है और यहाँ से मैं आपको नाप करके दिखा रही हूँ। और इसकी अर्ज ज़्यादा है हमारी फ्रेंड्स, ये मैं आपको बता दे रही हूँ कि इसकी अर्ज हमारी जो है वो साठ इंची के लगभग में है। टोटल लेंथ हमारी यहाँ पर इस तरह से आप देख सकते हैं डेढ़ मीटर से भी कम है, चार इंची। और इसी पे हमें इसकी cutting करनी है। अब इसको सेट किस तरह से करना है ये मैं आपको बताने वाली हूँ। अभी अस्तर को रखते हैं हम एक साइड और मेन फैब्रिक को हम ले लेते हैं और इसकी lining को ध्यान में रखते हुए हमें इसको सेट कर लेना है। तो इसको हमें बराबर रखना है और lining हमें सीधी लेनी है। तो इसको मैं किस तरह से सेट कर रही हूँ ये देखिए, जिस तरह से हमारी lining सीधी होके आ जाए तो कपड़े को हम इस तरह से डबल में मिला के रखेंगे ऐसे दोनों कोने से। और जो हमारा दामन है, दामन मेरा यहाँ पर 18 इंची है। आपका जो भी मेजरमेंट हो उस हिसाब से आप लीजिएगा। दामन हमारा 18 इंची है, उसमें मैं ढाई इंची प्लस करते हुए इसको सेट करूँगी इस तरह से। ये देखिए, यहाँ पर एक निशान लगाएंगे और इसी निशान से पकड़ते हुए हम कपड़े को इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए, कुछ इस तरह से हम इसको फोल्ड करेंगे और यहाँ पर मुझे इसी तरह से सेट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर जो भी मेजरमेंट ले रही हूँ वो दामन के हिसाब से ले ले रही हूँ। ये देखिए, तो मेरा यहाँ पर 21 इंची के लगभग में आ रहा है और इसी को मैं सेट कर ले रही हूँ। तो सेट करने के बाद में बताती हूँ आपको। यहाँ देखिए, मैंने कपड़े को इस तरह से डबल फोल्ड में रख लिया है। एक बार इसको हम और फोल्ड करेंगे जिससे कि ये कपड़ा हमारा जो है फोर फोल्ड में आ जाएगा।
ये देखिए फोर फोल्ड में मैंने इसको सेट कर लिया है। अब नीचे तक मैं कपड़े को इसी तरह से सेट कर ले रही हूँ। यहाँ पर मैंने इसको सेट कर लिया, आप देख सकते हैं दस इंची की चौड़ाई में आ रहा है ये हमारा। अब इस पर मार्किंग करेंगे, आधा इंची मैंने यहाँ पर सिलाई मार्जिन लगाया है। इसके बाद में सबसे पहला जो निशान लगाएंगे वो हम लेंगे लेंथ का। तो मेरे मेजरमेंट में लंबाई यहाँ पर आ रही है बयालीस इंची। आपकी जो भी मेजरमेंट हो रही हो आप वो नाप यहाँ पर लीजिएगा। देखिए बयालीस इंची का मैंने निशान इस तरह से लगाया और मैं इसको बना रही हूँ तुरपाई वाला, तो दो इंची मैंने एक्स्ट्रा ले लिया। टोटल हमारे यहाँ पर ढाई इंची एक्स्ट्रा आया है। तो देखिए लंबाई का निशान हमारा हो गया और मार्जिन हो गया। अब देखिए यहाँ से हमारे जो फोल्ड करेंगे तो हमारे यहाँ पर सिलाई ये चले जाएगा यहाँ पर फैब्रिक। तो मैं सिलाई का जो मार्जिन लूँगी वो नीचे के लिए ले लूँगी फोल्ड करने के लिए, क्योंकि नीचे हमारा फैब्रिक इस तरह से प्लेन है। तो यहाँ पर मैं इसका दामन बनाऊंगी और जो मेजरमेंट लगाएंगे वो हम इधर की साइड से लगाएंगे। बोट नेक पे बना रहे हैं तो हम यहाँ पर शोल्डर लेंगे सात इंची का, आर्म होल भी सात इंची का ले लेंगे। दोनों निशानों को इस तरह से मिला के यहाँ पर आर्म होल की हम शेप डाल देंगे। अब ये फैब्रिक थोड़ा सा हमारा स्टिचेबल है इस तरह का, तो इसलिए यहाँ पर निशान आपको जो है डार्क नहीं दिखाई दे रहे होंगे फ्रेंड्स। फिर भी मैं डार्क करके आपको दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। अब देखिए हमारा शोल्डर लग गया, आर्म होल लग गया। अब तीसरा निशान हमारा आएगा कमर की लंबाई का। तो कमर की लंबाई मैं यहाँ पर चौदह इंची ले रही हूँ। नेक्स्ट निशान आ जाएगा हमारी हिप की लंबाई का, जो मैं यहाँ पर इक्कीस इंची ले रही हूँ। इस तरह से तीनों निशानों को आपस में सीधा कर देंगे। अब लगाएंगे हम चेस्ट का फोर्थ पार्ट। तो मेजर मेजरमेंट में चेस्ट का फोर्थ पार्ट यहाँ पर आ रहा है साढ़े आठ इंची, ये देखिए इस तरह से। और आगे की तरफ डेढ़ इंची या सवा इंची एक्स्ट्रा रह गया है, मेरे लिए इतना काफ़ी है। मुझे ज़्यादा यहाँ पर मार्जिन नहीं चाहिए होगा क्योंकि लूजिंग के लिए चाहिए और कपड़ा भी हमारा स्टिचेबल है। कमर का यहाँ पर फोर्थ पार्ट ले लेंगे तो मैंने यहाँ पर साढ़े सात इंची लिया है और यहाँ पर देखिए सवा इंची मैं इस तरह से एक्स्ट्रा ले ले रही हूँ मार्जिन के लिए। इन दोनों निशानों को आपस में मिला दिया। हिप में यहाँ पर हमारा फोर्थ पार्ट आ जाएगा साढ़े आठ इंची और एक इंची यहाँ पर मार्जिन हो गया। इन तीनों निशानों को आपस में इस तरह से मिला देंगे और हमारा यहाँ पर फिटिंग की मार्किंग हो गई है। बाहर की साइड में हमने डेढ़ डेढ़ इंची यहाँ पर सवा इंची ऊपर और सवा इंची नीचे लिया है और एक इंची हमने यहाँ पर कमर की साइड में ले लिया है। इन्हीं निशानों पे इसकी हम कटिंग कर लेंगे। आप चाहें तो मार्जिन अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं। तो मैंने मुझे ज़्यादा नहीं चाहिए था इसीलिए मैंने इतना ही मार्जिन लिया है। हिप साइज़ तक हमने देखिए इसको कटिंग कर ली है और नीचे की साइड में जितना भी हमारा दामन का फैब्रिक हमने लिया था उसी तरह से इसकी कटिंग कर लेंगे। यहाँ देखिए हमारी कटिंग यहाँ हो चुकी है। अब देखिए इधर की साइड में हमारे ये फैब्रिक जो फोल्ड है उसको हम कट कर लेंगे और जो हमारा कमर वाला और हिप वाला जो मार्क है वहाँ पर छोटे-छोटे हम कट लगा लेंगे। और साइड से हमारा जो कपड़ा बंद है डबल फोल्ड में रखा था तो इसको भी यहाँ से हम कट कर लेंगे। बहुत ही आसान तरीके से मैंने आपको कुर्ती की कटिंग करना बताया है फ्रेंड्स। फिर भी आपका कोई सवाल हो या सुझाव हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, बोल सकते हैं। अब देखिए ऊपर से भी हमारा जॉइंट है, इसको भी हम यहाँ से कट कर लेंगे, यानी कि जो भी हमारे पार्ट्स है दोनों उनको हम यहाँ से अलग कर लेंगे। इसको रखेंगे अब हम एक साइड में।
और बचे हुए फैब्रिक को हम इस तरह से ले लेंगे। तो आप देखिए लेंथ वाइज हमारे इसको फोल्ड है ही हमारा ये फोर फोल्ड में, आप चाहें तो इसको कम कर सकते हैं। अब लंबाई नाप लेंगे, टोटल हमारे यहाँ पर इस तरह से पंद्रह इंची आ रही है, लेकिन ये बराबर जो लंबाई हमारी यहाँ पर इस तरह से चौदह इंची है। तो इसी तरह से मैं यहाँ पर मार्क लगा ले रही हूँ। अब यहाँ पर फिटिंग का जो हमारे स्लिप का मार्क लगाना है वो तीन इंची का मार्क ऊपर से नीचे तक लगाया और यहाँ पर हम इस तरह से स्लिप का शेप डाल देंगे। तो देखिए मैंने इस तरह से यहाँ पर शेप डाल दिया है और इसके बाद में मोहरी हमारी यहाँ पर आ रही है साढ़े चार इंची की। आपका जो भी मेजरमेंट हो मोहरी का आप उतना लीजिएगा और दो इंची यहाँ पर मार्जिन ले लीजिएगा। इस निशान को तिरछे वाले निशान से जो हमने शेप दिया था स्लिप का वहाँ से मिला के इसकी हम कटिंग कर देंगे। तो यहाँ पर हमारी अस्तर की भी कटिंग हो गई है। सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी स्लीव की कटिंग हो चुकी है और हमारे मेन फैब्रिक की कटिंग हो चुकी है। अब कटिंग कर रही है मैं अस्तर पे और यहाँ पर मैंने कोई आर्म होल का शेप नहीं दिया है। स्लीव पे भी मैंने फ्रंट की छांट नहीं लगाई है, वो मैं स्टिच करते समय लगाऊंगी क्योंकि कपड़ा हमारा स्ट्रेचेबल है। अब देखिए अस्तर को मैंने इस तरह से फोर फोल्ड में रख लिया है, सेट कर लिया है और जो हमने कटिंग करके रखा था मेन फैब्रिक उसको इसके ऊपर सेट करना है। अब सेट किस तरह से करना है, बंद वाली साइड से बंद वाली साइड को मिला के हमें रखना है। और मेन क्या होता है हमारा अस्तर की लेंथ हमारे यहाँ पर दो इंची कम होती है। तो सबसे पहले हम इसको सेट करेंगे नीचे की साइड से दो इंची कम करते हुए लेंथ वाइज। ये देखिए इस तरह से सेट करते जाएंगे और ऊपर तक इसको मिला लेंगे। यहाँ देखिए मैंने इसको पूरा इस तरह से सेट कर लिया है बंद वाली साइड से बंद वाली साइड मिलाते हुए। और जो भी हमारे यहाँ पर आर्म होल की साइड में या फिटिंग की तरफ है उसको हम इस तरह से रखते जाएंगे और यहाँ पर निशान लगा लेंगे। अब देखिए कपड़ा तो हमारा स्ट्रेचेबल है तो वो खिंच रहा है, लेकिन अस्तर जो है वो हम इस तरह से कम नहीं करेंगे, बराबर से थोड़ा सा एक्स्ट्रा ले लेंगे आधा इंची और इसी पे इसकी कटिंग कर लेंगे। यहाँ हमारी अस्तर की कटिंग हो चुकी है, इसको रखते हैं हम एक साइड। और यहाँ पर भी मैंने आर्म होल में शेप नहीं लगाया है, वो जब मैं अस्तर को ज्वाइंट कर लूँगी तब मैं यहाँ पर फ्रंट की छांट लगाऊंगी स्टिच करते टाइम। ये हमारा मेन फैब्रिक रहा और ये रहा हमारा पूरा कटने के बाद में तैयार। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपका कोई सवाल हो या सुझाव हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.